हेलो फ्रेंज आज मैं आपको सेंट ओफ ओउमन ये 1992 की मूवी एक्स्प्रेंग करने वाला हूँ इसके आम डिपरेटिंग 8 आउट ओफ 10 है यानि के बहुत ही सही मूवी है इस मूवी में एक ओल करना मरना चाता है पर इसके मरने से पहले बहुत सारी विशेश होती है ये विश कंपलेट करने में एक स्टॉरेंट उससे हल्प करता है यही इस मूवी की स्टोरी लाइन है तो डारेक्ली शुरू करते है Movie start होती है और हमें बड़ी सी एक school दिखाई गई है यह parent नाम की school है और यह बहुत ही famous है यहां बहुत scholar लड़ के पड़ते है यहां हमें हमारा main character दिखता है इसका नाम Charlie होता है यह जो week होता है यह thanksgiving का week होता है और सब students अपने घर जाने वाले होते है इसके बाद कुछ बिकड़े हुए बच्चे school के बाहर हमें दिखते है उनका जो principal होता है यह एक नई कार में आता है इससे हो जनने लग जाते है क्योंकि management ने इसने अपना job अच्छे से किया है इसी वज़े से उसे एक कार दी है यह सब लड़के अपने principal को hit करते है यह सब आप plan बना रहे होते है इनने skiing के लिए इस Thanksgiving पर जाना होता है जब Charlie school से बाहर आता है तो इससे भी बात करने लग जाते है इन लड़कों में से सबसे बिगड़ा हुआ हैरिच होता है यह इससे कहता है कि तुम्हें हमारे साथ skiing आ सकते हो चारली को जब वह वहाँ जाने का rate बताता है तो चारली इससे लिए मना कर देता है चारली एक पूर background जाता है उसके पास इतने पैसे नहीं होते थैंस गीविन आने से पहले जो छुट्टिया होती है इसमें वो जॉब करने वाला है उससे जो पैसे आएंगे इससे वो अपने घर जा सकता है चारली इन सब को मना करकर आगे चला जाता है चारली फिर अपनी जॉब इंटर्विव के लिए एक घर में आ जाता है यहाँ जो लेड़ी रहती है उसके ओल्ड फादर होते है यही हमारे करनल है यह जो लेड़ी है यह अपने हस्बन के साथ जरा थैंक्स विन पर बाहर जाने वाली है पर इसके जो फादर है यह आने रहे तो इसके फादर का ख्याल रखने के लिए चार्ली को यह जॉब दिया जा रहा होता है वो अंदर जाने से पहले उसे यह देती है कि वो ज़्यादा कुछ क्वेशन पुछे तो इन्वर कर देना अब हमें करनल के पास चार्ली दिखता है करनल जो है यह बहुती स्टेट फॉर रूड वोमनाईजर इस तरह का कारेक्टर हमें दिखाया गया है जो लेड़ी होती है यह चार्ली को उसने पहले ही बोला होता है कि इसे सर मत बुलाना पर चार्ली जब घर में जाता है उसे उसका नाम पुछा जाता है तो यह सर बोलता है तो फिर कर्नल उस पर छीर जाता है और कहता है कि मुझे कभी भी सर मत बुलाना उसे कर्नल या फ्रांक इसमें से कोई भी बुला सकता है कर्नल फ्रांक जब चार्ली को देखता है तो उसे गेस करने लग जाता है उसे पाता चल जाता है कि पूर फैमिलिस से आता है यह एजम्सन करता है और उसकी इंसल्ड करता है चारली बताता है कि मेरी मदर convenience store चलाती है वो फिर उसे पोछता है कि तुम इस गाओ में क्या कर रहे हो उसे बताता है कि वो बेंड में जाता है फ्रैंक उसे बोलता है कि तुम ऐसे अफोर्ड कैसे कर सकते हो तुमारे मदर और फादर तो efforts लेते ही है फिर भी तुम कैसे इसे अफोर्ड कर पाते हो चारली एक special scholarship जीता हुआ होता है फ्रैंक की granddaughter खेलते-खेलते वहाँ आती है फ्रैंक उसे भी जिला कर कही दूर खेलने के लिए कहता है उसके grandson granddaughter होते है पर फिर भी उनसे वह प्यार नहीं करता चारली जब बोल रहाता है कि कैसे वह यहां रहना अपोर्ड कर सकता है तो फ्रैंक बोल हो जाता है फ्रैंक कहता है कि क्या तुम मुझे patronize करते हो यानि कि कितना struggle तुम कर रहे हो यह मुझे बता रहे हो यह army में करनली था तो कहता है कि तुमारे जैसे मैंने बहुत देखे है इन्हें मैं कड़ी punishment देता था यह कहकर उसे वह dismiss कर देता है चारली फिल घर में जाता है फ्रैंक की जो बेटी होती है उससे मिलता है उससे कहता है कि बना interview अच्छा नहीं गया मुझे नहीं लगता मुझे जॉब मिल सकता है फ्रैंक की बेटी कहती है कि तुम ही तो इस interview के लिए हो तुमें इस जॉब लेना पड़ेगा 300 डॉलर्स हम तुमें देंगे यह बहुत ही easy job होगा वो कहता है कि easy job है ऐसा मुझे नहीं लग रहा फिर फ्रैंक की बेटी कहती है मुझे इस holiday की बहुत ही जुरुत है अज़ तुमें जॉब नहीं लोगे तो बहुत ही problem हो जाएगा वो फिर उससे confidence देती है विली रात तक इस library में रुखता है और यह दोनों फिर बहार आते है जब यह अपने room तक जा रहे होते है तब जो भीड़े हुए दूसरे बच्चे थे इनको देखते है जो lamp post होता है इस और बड़ा सब volume में लगा रहे होते है यह देखकर विली हसने लग जाता है यह कुछ ना कुछ तो शरारत करेंगे यह देखकर उसे बहुत ही हसी आती है तब ही उनके एक professor वहा आती है यह इन सब को देख लेती है विली इसको cover करने कोशिश करता है पर एक करने बाता नेकस दिन स्कूल में जब प्रिंसिपल आता है तो लैमपोस के नीचे ही वो गाड़ी लगाता है यह जब गाड़ी लगाता है स्कूल का जो speaker होता है वो बजने लग जाता है जो सहरारी दी लड़के थे यह commentary करने लग जाते है वो कहते है कि प्रिंसिपल ने management की चाटी है इसी वज़े से इसको एक कार मिलिया है यह जब वो कहे रहे होते हैं तो balloon फुला लेते हैं इस balloon पर प्रिंसिपल का गंदा cartoon भी होता है यह देखकर प्रिंसिपल चीट जाता है और इस balloon को फोड़ने ही कोशिश करता है जब फोड़ता है तो इसमें बहुत ज़ारा paint होता है इस paint से यह कार पुरी खरा हो जाती है इसके बाद हमें directly प्रिंसिपल के office में विली और चार्ली यह दोनों दिखाए गए है टीचर ने इन दोनों को देख लिया था पर जो लड़के थे इन्हें वो देखनी पाई थी अब प्रिंसिपल इन दोनों से पूछता है कि कल रात क्या हुआ था मुझे सब कुछ बताओ यह दोनों कहते हैं कि हम सही से देखनी पाए फिर विली को प्रिंसिपल अपने ओफिस से निकाल देता है इसके बाद वो चारली से बात करने लग जाता है वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम बहुत ही अच्छे लड़के हो प्रिंसिपल फिर चारली को एक ओफर देता है वो क्याता है हावर्ड में मैं एक लड़के को अड्मिशन दिला सकता हूँ मैं आज साल एक लड़के को रिकमेंड करता हूँ और जिसके financial situation बहुत ही खराब होती है इसी को मैं रिकमेंड करता हूँ इस साल वो चारली को रिकमेंड कर सकता है पर इसके पहले जिस लड़कों ने ये सब किया है इनके नाम उसे देने पड़ेंगे चारली अपने फ्रेंड का नाम नहीं बता सकता क्योंकि उसे गलत लगता है इसलिए वो मना कर देता है प्रिंसिपल के लिए बहुत ही पसंद होता है अपनी जो इंस्टिट्यूट है इसकी रिस्पेक्ट, इंटेग्रीट ही ये खराब नहीं होने चाहिए इसलिए जो कल्प्रिट से इन्हें उसे ढूणना ही है ये चारली को बोलता है यो में तुम्हें ज़रा टाइम देता हो विकेंड पर सोचो और इसके बाद मुझे फिर से कहो चारली जब ऑफिस से बाहर आता है वहाँ वीली भी होता है वीली उसे कहता है कि ज़्यादा तुम टेंशन मतलो हमें ज़्यादा वर्री करने के कोई भी ज़रूद नहीं है वो उसे कहता है कि प्रिंसिपल जो है यहाँ में तोड़ नहीं कोशिश कर रहा है पर हम टुटेंगे नहीं हम हमारे फ्रेंशन में जो किया है यह किसी को भी नहीं बताते नेक्स दिन चारली फ्रैंक के पास आता है फ्रैंक की जो डॉटर है अब वो यहाँ से जा रही है फ्रैंक चारली को उसके कबड़े फोल्ड करने के लिए कहता है चारली उसे पुछता है क्या हम कहा जा रहे है वो कहता है कि तुम तुमारा काम करो जादा कुछ सवाल मत पूछो फ्रैंक की बेटी फिर से उसे मिलने आती है फ्रैंक चारली से कहता है कि तीन बार मुझे मिल चुके है इसे मुझे छोड़ कर जाने का इतना क्यों डर लग रहा है फ्रैंक की बेटी उसे मिलती है और फिर चली जाती है जैसे Frank की बेटी वहाँ से चल जाती है तो Frank ready हो जाता है Frank घर में तग रहा जाता है तो Charlie उसका हाथ पकड लेता है Frank उस पर चीर जाता है कभी भी तुम मेरा हाथ नहीं पकड़ोगे मैं तुममारा हाथ पकड़ूगा जब मुझे सारी की जरूत पढ़ेगी यह बहुत ही ज़्यादा स्टिक्ट होता है बाहर फिर एक डैक्सी आथी है वो कहता है कि चलो अब हमें चलना है चारली कहता है कि मुझे पता नहीं था कि हमें कहा जाना है फ्रैंक कहता है कि मेरे डॉटर तुम्हें कहना भूल कही है चार्ली जब उसे पूछता है कि कहा जाना है तो कहता है कि हमें New York जाना है चार्ली उसे कहता है कि मैं New York नहीं जा सकता यह इसके लिए ज़रा ज़्यादा responsibility हो जाएगी इसके पीछे एक reason है Frank को ज़्यादा दीख नहीं बाता है यह practically अंधा ही होता है एक अंध्या आदमी को New York ले जाना यह बहुत गलत हो जाता है इसलिए यह मना कर रहा होता है Frank कहता है कि क्या तुम responsibility से डर रहे हो वो फिर उसे force करता है और लेकर ही जाता है Frank ने first class ticket book की होती है वो फिर plane में alcohol मंगवाता है जब उसे serve करने के लिए airostress आती है तो उसे खुजबू से उसने जो send पहना है यह वो जान लेता है इसका नाम क्या होगा यह वो guest करता है और उसे नाम से पुकारता है चारली surprise हो जाता है वो बुशता है कि तुमने कैसे ही guest कर लिया फ्रैंक को लोगों के नाम या लोग कैसे है इसके बहुत जादा जानकारी होती है अक्सेंट यह OSS बनी है यह जहां रहती थी इससे मुझे पता चल गया कि इसका general name यही हो सकता है चारली surprise होता है कि फ्रैंक इतना intelligent है चारली उसे बुशता है कि हम New York के जा रहे है फ्रैंक कहता है कि जब मुझे बताना होगा तब मैं तुम्हें बता दूँगा फ्रैंक अब AeroStates को फिर से बुलाना चाता है वो कहता है कि woman गौर्डने सबसे अच्छी बनाई यह चीज़ जो होगी वो woman ही होगी वो कहता है कि woman के जो हेर होते है यही सबसे बढ़िया होते है उनके lips जब हम इसे किस करते है तब desert के बाहर हमें wine मिली है ऐसा लगता है वो बहुत ही औरतों की तारिफ करता है चारली कहता है कि तो बहुत ही ज़ादा वारते पसंद है नियॉयोक में आने के बाद एक five star hotel में आते है यहाँ बहुत सारी alcohol होती है फ्रैंक को यह सुनकर अच्छा लगता है और कौन-कौन से brand है यह वो चारली से पोचता है चारली फिल एक call लगता है वो आपने लिए एक limo book करता है एक बड़े से hotel में जाकर वो dinner करने वाले होते है चारली फ्रैंक से कहता है कि यह सब तुम क्या कर रहे हो मैं तुम्हारे साथ dinner नहीं कर सकता मुझे फिर से घर जाना पड़ेगा फ्रैंक कहता है कि तुम मेरे साथ आयो मैं तुम्हें बिना खाए पिया नहीं छोड़ सकता तुम्हारे जो flight है यह 10 बजे है तब तक तुम क्या करोगे हम जाकर खाना खाकर आ सकते है चारली भी आप इसके लिए मान जाता है जब यह limo में होते है तो limo का जो driver होता है उसे फ्राइवर केता है कि तुम किसी escort को जानते हो यह driver केता है कि maybe तो फ्राइवर केता है कि मुझे top class escort शेही है यह driver केता है कि मैं कुछ arrange कर सकता हूँ यह जब कार में होते है फ्राइवर को लगता है कि चारली जड़ा uncomfortable है उसे बोलता है कि कुछ ना कुछ तो तुम सोच रहे हो मुझे बता दो कि क्या तुम सोच रहे हो फिर चारली उसके school में जो भी incident हुआ है यह सब उसे बताता है फ्राइवर केता है कि यह जो विली है इसके father reach होंगे फ्राइवर केता है कि वो reach है और तुम poor हो इसमें ज़्यादा सोचने कि कोई भी जरूद नहीं है जब यह होटेल में आते तब चारली उसे पुछता है कि इतना ज़्यादा बड़ा होटेल तुम कैसे अफोड कर सकते हो फ्राइवर केता है कि मेरे जो pension में किरा थी यह सब मैंने स्योग करकर रखी है चारली फिर उसे बुछता है कि तुम्हारा आप plan क्या है तुम क्या करने वाले हो फ्राइवर केता है कि मेरे कुछ list है जो मैं complete करना चाता हो एक अच्छा सा dinner में करना चाता हो इसलिए यह होटेल में आये है इसके ब्रदर के साथ family thanksgiving वो करना चाता है एक औरत के साथ तो सोना चाता है और यह सब हो जाने के बाद हुआ अपने आपको मार देने वाला है यह वो चारली को बताता है चारली सब्राइस हो जाता है उसे धक्का लगता है उसे बोलता है कि यह तुम क्या बोल रहे हो फ्रांक फिर से उसे कहता है कि मैं अपने आपको मार देने वाला हूँ यह फिर डिनर कर दे फ्रांक फिर चारली से कहता है कि तुमारी जो फ्राइट है यह आप मीस हो चुकी है जो actual time था वो 9 बजे का था पर इसने 10 बजे बोला था उसे कहता है कि कल मुझे तुमारी जरूरत पढ़ने वाली है तुम्हें यहा रुखना चाहिए तोस्तों के लिए एक दिन क्या होता है चारली भी मान जाता है निकजिन जब सुबा होती है तो फ्रैंक अपने के लिए एक सूट सिल्वा रहा होता है चो हाटेल की टेलर होती है उसे एक सूट वा सिल्वा कर दे रही होती है यह बहुत ही beautiful होती है तो इसका भी पूरा मज़ा वा ले रहा होता है चारली को अपने friend विली को call करना होता है तो situation इसके बारे में पूछना होता है यह private room में जाकर बात करना चाता है पर Frank उसे पता देता है कि मेरे room में तुमें नहीं जाना है तुम जो भी करोगे इसी room में करोगे Frank को सुनना होता है कि क्या बात्चित चल रही है जब Charlie Willi को call करता है तो Willi कहता है कि हमें अभी कुछ भी करना नहीं है जो भी है वैसे ही चलने दो हम इसे ignore करने वाले है जब एक call खतम हो जाता है तो Frank Charlie से कहता है यह तुम पोर हो और वो reach है वो reach का कुछ ही बिगार नहीं सकते पर तुमारा बहुत कुछ बिगार सकते जो इन्हें पता करना है यह पता करकर ही रहेंगे और तुमें इन्हें बता देना चाहिए यह जो तुमारा फ्रेंड विली है इसके फादर को खुछना कुछ तो पता ही चल जाएगा और इसके बाद विली ही सब कुछ बता देगा इसमें दुमारा है सबसे ज़्यादा नुक्सान हो जाएगा आज थैंक्स कीविन है तो फ्रअंक का जो ब्रदर है उसके घर पर फ्रांक का चाडली आते हैं जाब वो यहां बोचते हैं तो किसी को भी खुशी नहीं होती फ्रैंक के जो nephew होती है, nephew के wife होती है, यह हमीं भाहते हैं, पर इनको भी उनके नाम से वो नहीं पहचांता फ्रैंक का बदर Charlie से पुछता है कि तुम कौन हो, वो कहह देता है कि वो इसके care करने के लिए आहा आया हुआ है फ्रैंक सुसाइड करने आला था इसलिए फ्रैंक के ब्रदर को यह कहता है कि यह बहुत ही लोनली है फ्रैंक का ब्रदर कहता है कि तुम तो अपने घर लेकर जाते है मेरे घर क्यों इसे लेकर आये हो यह फ्रैंक सुन लेता है फ्रेंक और उसके ब्रदर की फैमिली यह सब अब लंज करने के लिए बैठ जाते है लंज टेबल पर फ्रेंक की जो war stories होती है यह वो सब को सुनाने लग जाता है फ्रेंक का जो नेफी होता है यह फ्रेंक को बहुत ही हिट करता है यह उसे कहता है कि तुम तुमारे family को भी नहीं जानते हैं हम कौन हैं हमारा नाम क्या है यह भी तुम नहीं पता है Frank अपने nephew के insult करने के लिए कहता है कि तुमारी जो wife है यह unsatisfied है तुम इसका अच्छे से खायाल रखो nephew फिर चीर जाता है कि तुम बहुत ही irresponsible हो Frank ने अपने eyesight कैसे loss किये वो Charlie को बताता है यह कहता है कि आर्मे में था पर इसके superior से किसी से भी आच्छे सने बन दी थी इसे वज़े से इसका कभी promotion नहीं हो पाया एक दिन यह grenade से खेल रहा था इसकी जो पीन थी यह निकल गई थी और इससे इसका accident हो गया इसकी eyesight चली गई इसने सब को बताया कि इसने जो पीन है वो अंदर ही डाल कर रखी थी पर इससे कुछ फरक नहीं पड़ा Frank उस पर बहुत ही चिर जाता है उसका गरा पगड़ लेता है अपने ब्रदर से बात करकर वहाँ से Frank चला जाता है नेक्स दिना में दिखता है कि Frank की पास एक गण होती है इस गण को तोड़कर वो फिर से जोड़ रहा होता है वो Charlie को बताता है कि मेरा time count करो उसे 30 second ही लगते है उसे 25 second चाहिए होते है Charlie एक गण देखकर डर गया होता है Frank अपने आपको मार सकता है इसा उसे लगता है Frank को अभी भी कुछ चीज़े करने होती है तो Frank Charlie को कहता है कि और एक दिन तुम रुख जाओ Charlie कहता है कि मैं यह रुख सकता हूँ पर तुम्हारी जुगान है यह तुम्हें मुझे देनी पड़ेगी Frank कहता है कि मैं करनल था मैं कभी भी अपने आम किसी को पे नितेता Charlie मारने रहा था तो उसे सिर्फ गोलिया दे देता है Charlie जो वहाँ से जाने लग जाता है तो उसे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो Charlie कहता है कि यह गलत है सही गलत मैं फरक में जानता हू Frank कहता है कि यह सी कुछ भी चीज नहीं होती तुम्हें जो करना है तुम वो कर सकते हो Frank इस पर बिलीव नहीं करता Frank और Charlie सिटी में गुमते है Frank शेविंग एकरा करता है जब यह रस्ते से चल रहे होते है तो Frank उसे पुछता है कि और भी तुम्हें कुछ चीज खाये जा रही है मुझे तुम्हें यह बता तो Charlie कहता है कि मुझे ब्राइब दी गई थी मैं अगर हा के देता तो मैं हरवर्ड में जा सकता हूँ Frank कहता है कि तुम्हें यह ले लिनी चाहिए तुम्हें जो फ्रेंड यह बहुत दिरीच है उसके फादर उसे बहुत डाल सकते है पर तुम्हें कोई भी हेल्प नहीं करने वाला तुम्हें यह जांस मिल रहा है तो तुम्हें यह ले लेना चाहिए Charlie कहता है कि मैं नहीं करने वाला फ्रेंड उसे पुछता है क्यूं नहीं करने वाले Charlie कहता है कि यह गलत है मेरे फ्रेंड्स के बारे में ऐसा मैं नहीं बता सकता फ्रेंड कहता है कि अगर तुम्हें ऐसा सोच रहे होगे तो इस वर्ल्ड में तुम्हें बहुत जादो तकलिफ होने वाली है यह दोनों फिर डिनर करने के लिए और एक बड़े से होटल में आ जाते है वाँ फ्रेंड को एक स्मेल आती है वो भुछता है कि यह स्मेल कहा से आ रही है एक लड़की बेठी हुई होती है चारली इसकी लोकेशन उसे बताता है फिर फ्रेंक उट जाता है और लड़की के बास जाकर वो दोनों बेट जाते है यह अकेली होती है और फ्रेंक को लगता है कि इसे company की ज़रूरत है जब वो उससे बुछता है तो यह लड़की कहती है कि मेरा जो boyfriend है कि अभी अभी आने वाला है फ्रेंक केता है कि तब तक हम तुम्हे company दे सकते है फ्रेंक उसके पूछता है कि अद्श चल रहा है तुम क्यों द्श नहीं करे बहुत ही enjoyable dance करते है और फिर से table पर आकर बेट जाते है इस लड़की का फिर boyfriend भाहता है और इन दोनों को city में जाना होता है इन दोनों का जो भी लता है ये फ्रैंक इंसिस्टर ता है कि वो पे कर दे फ्रैंक और चारली रात में अपनी निमो में एक जगा आते है एक होटेल होता है फ्रैंक ने अपने ट्राइवर को बोला था कि उसे हैस्ट कोट की जरूरत है ये इसकी पास अब आ चुका है चारली गाड़ी में रुखता है और फ्रैंक इस औरत के साथ सोने के लिए जाता है फ्रैंक जब गाड़ी में से अपने फ्रैंक को कॉल लगाता है तो उसे पता चलता है कि विले ने अपने फादर को बता दिया है वो अपने फादरों को नहीं बताने वाला था जैसे फ्राइंक नहीं कहा था वेसे ही सब कुछ हो रहा है जब रात हो जाती है तो फ्राइंक वापस आ जाता है और ही होटेल में आ जाते है निएक दिन सुबा जब होती है तो फ्राइव के लिए हम जा सकते है जब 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 गाड़ी लेकर test drive करना चाहते है पर जो salesman होता है यह उन्हें मना कर देता है वो कहता है कि यह बहुत ही ज्यादा costly है अगर इसको कुछ हो गया तो हम इसे afford नहीं कर पाएंगे फ्रैंक बहुत ही पस्पेशी होता है और जो salesman होता है इसे वो bribe दे देता है 2000 डॉलरों से दे देता है वो इसके बाद यह drive करने के लिए गाड़ी को बाहर लेकर जाते है चारली यह गाड़ी बहुत ही slowly slowly चाहरा होता है थोड़ी देर बाद एक सुमसान जगा पर वो आ जात है drifting भी इस करियों में वो करता है एक police officer इनको देख लेता है और pullover करता है फ्रैंक जोता है इसे eye contact नहीं बनाता जिससे उसे पता ना चल सके किया अंदा है यह officer से sorry केता है वो केता है मेरे बेटे को इस car का speed देखना था क्या मैं इसे disappointed कर देता है officer केता है कि हाँ ऐसा तुम् officer इसे छोड़ देने वाला होता है क्योंकि एक करनल है यह उसका respect करता है एक test strike हो जाने के बाद Frank बहुत ही ठक जाता है चारली फिर उसे hotel में लेकर आता है चारली को कहता है कि मुझे सिगास चाहिए इस सिगार लाने के लिए एक बहुत ही दूर के store पर उसे भीज रहा होता है चारली जब नीचे जाता है तब उसे पता चलता है कि कुछ ना कुछ तो गड़ बड़े वो फिर से hotel room में आ जाता है जब वो room में देखता है तो करनल ने अपने जो uniform है वो पहन लिए उसके पास गने उसमें बुलेट से और वो आप खुदकुशी करने वाला है चारली उसे कहता है कि प्लीज ये गन रख दो तुम पेन में हो फ्रां कहता है कि तुमें क्या पता कि पेन क्या होता है फ्रां कि प्लीज गंसे दो झाल लग जने लग जाते करनल फिर करनल उससे कहता है, कि अब मैं दूरे माज देने वाला हूँ , वो काउंट करने लग जाता है चार्ली कहता है कि वेसे मेरे लाइफ अभी है आभी तु तुमने कहा है करनल फिर कहता है , यह मुझे डाउट है कि मुझे करना चाहिए या नहीं और फिर वो गन रख देता है फ्रैंक फिर चारली से ड्रिंग मांगता है और ये दोनों काउच में बैठ जाते है फ्रैंक कहता है कि इतने साल मैं ये सब जीता रहा मेरा एक ही गोल था कि मुझे भी एक कमपनी चाहिए थी जैसे वाइफ होती है उसी तरह से कमपैशनेट उसे कोई चाहिए था चारली कहता है तुम अभी भी वो सब पास सकते हो चारली उसे मजाग मजाग में कहता है कि तुम कमपैशनेट हो तुम इजी हो तुमारे पास रहना बहुत ही फन है और तुम जब ट्रैवल करते हो तो बहुत ही fun बन जाते हो Frank भी यह मजाग में लेता है Frank उसे पूछता है क्या तुम मेरी मजाग उड़ा रहे हो फिर यह दोनों इसमें हसने लग जाते है अब इनका फिर से घर जाने का टाइम आ जाता है जब एक कार में होते है तब Charlie को कॉल आता है उसके जो principal थे उसने यहने call किया होता है जब एक घर जाएगा तो एक बड़ी सी meeting होने वाली होती है इसमें यह जो सब incident हुआ है इसके बारे में hearing होने वाली होती है Charlie को उसके school में फ्राइंग छोड़ देता है जाते हो उससे कही कर जाता है कि मैं ठीक हूँ कोई problem नहीं है Charlie को जो face है वो फिल करता है वो कैसे दिखता है यह उससे पता करना होता है जो hearing थी है वो अब start हो जाती है Charlie यहाँ बेठा हुआ होता है विली जो था उसके parents भी यहाँ आय हुए है principal है फिर room address करने लग जाता है वो कैता है कि हमारे जो institute है इसके integrity का है सवाल है इसलिए बहुत इस टिकली एक committee के सामने सब facts डाल रहा होता है यह फिर विली को pressurize करता है वो कैता है कि जो भी सब हुआ था मुझे clear cut बताओ विली कहता है कि मेरे contact lenses जो थे वो on नहीं थे मैं कुछ भी बता नहीं सकता उसे बहुत ज़ादा pressurize करने के बाद अपने friends के नाम वो बता देता है अब यह चार्ली से question पूछने वाले होते है तो भी वहाँ Frank आ जाता है यह Frank से पूछता है कि तुम कौन हो Frank केता है कि इसके parent यहाँ आनी पाए मैं उनका अच्छा सा friend हूँ मैं इसके parents की बिहाब में यहाँ बैटने वाला हूँ principal फिर चार्ली से question पूछता है उससे पूछता है कि तुमारे तो eyesight सही है तुम बता सकते हो कि यह चार लोग थे या नहीं थे चार्ली केता है कि मुझे ज़्यादा clear नहीं है मैं कुछ दीख नहीं पाया उससे फिर से एक chance देता है बाए चार्ली कुछ बता था नहीं फिर यह जो principal होता है कमिटी को कहता है कि जो फिली था इसने कॉंटाई lenses नहीं पिने थे इससे हम कुछ बुलवा नहीं सकते पर यह जो चार्ली है इसने सब कुछ देखा था यह बिक चुका है इसलिए हम इस पर भेलू नहीं कर सकते हमारे institute में हम इसे रहने नहीं दे सकते इसे हमें expel कर देना चाहिए Frank फिर यहाँ बोलने लग जाता है वो कहता है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जो actual culprit है उने छोड़ कर दे रहे हो और इसे तुम सजा दे रहे हो और इसने ऐसा किया भी क्या है उसके friends के लिए cover कर रहा था इसके पास integrity है इसकी integrity है maintain कर रहा था इसे बोलने के लिए बोलकर तुम इसे स्नीच बना रहे हो इस institute में तुम सब लोग को स्नीच बना रहे हो इसे तुम real world में कैसे जी पाओगे को भी तुमारे सामने अगर मुश्किल आ जाए तुम इसे डर कर भाग जाओगे जो Charlie इसमें integrity है और किसी भी चीज़ के सामने ये डर कर भागेगा नहीं लाइफ में यही जादा important है चारली जैसे लड़कों को तुम्हें protect करना चाहिए उसे institute से नहीं निकाल देना चाहिए एक दिन आएगा जब institute को Charlie proud बनाएगा जब Frank अपनी speech कतम करता है तो committee भी decide करती है कि Charlie को कुछ भी होना नहीं चाहिए चारली और Frank को बहुत ही खुश होती है इस institute में एक teacher होती है जो भी Frank की एच की होती है उसके पास आती है उसकी praise करती है Frank उसे directly बूश लेता है कि क्या तुम्हारी शादी हो चुकी है यह कुछ भी नहीं बोलती है यह दोनों एक दूसरे से flood करने लग जाते है और यह date पर जाने वाले होते है चारली फ्रैंक की घर उसे छोड़ने के लिए आता है जिस लिमो में वो आया था उस लिमो के driver को बहुत सारे पैसे वो दे देता है वो कहता है कि Charlie और में फिर से तुमारे साथ सफर करेंगे ड्रैवर भी उसे बहुत सारे पैसे मिले तो बहुत ही खोश होता है फ्रैंक फिर आगे चलता हो हम दिखता है उसके जो granddaughter और grandson जो होते है इनसे वो खेलने लग जाता है अपनी जो life है इसे वो अब better बनाना चाता है चारली भी देखकर खुश होता है और यही movie खतम हो जाती है फ्रैंक सुसाइड डलता है उसके life बहुत ही खराब हो चुकी थी पर अपनी life बदलने के लिए कभी भी late नहीं हुआ होता कभी भी अपनी relationship पर काम कर सकते हो और सही से decisions ले सकते हो फ्रैंक ने अपनी life सही करने के लिए पहले कदम तो ले लिए है उसकी जो चारली के साथ relationship है यह भी अब eternal हो चुकी है यह beautiful movie एक अच्छे message के साथ यहाँ खतम हो जाती है अगर आपको यह video अच्छा लगा होगा तो please इस video को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहे तो तो please इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon भी दबा दीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये